C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा पांच की पाठ्टे पुस्तक हमारे आसपास का चौद्वा पाठ जब धर्ती काँपी प्रिष्ट संख्या एक सौ इकत्तेस एक बुरा सपना ओहु, क्या हुआ? बचाओ, बचाओ, जल्दी आओ चारों तरफ चीखने चिलाने की आवासें पैरों के नीचे जमीन हिलती हुई और चारों तरफ भागते हुए घबराए लोग मैं जोर से चिलाई और एकदम से मेरी आँख खुल गई मेरी चीख से मा भी नीन से जाग गई वे भागी आई और मुझे अपनी चाती से लगा लिया ओ, यह तो सपना था चेह साल पहले असल में ऐसा ही हुआ था उस भूकंप को आए चेह साल से भी ज्यादा हो चुके हैं पर आज भी कई बार नीन्द में लगता है मानो जमीन हिल रही है मैं गुजरात के कच इलाके में रहने वाली जजमा हूँ बात तब की है जब मैं सिर्फ ग्यारा साल की थी उस दिन गाउं के बच्चे बड़े सब स्कूल के आंगन में टीवी पर 26 जन्वरी की परेड देख रहे थे अचानक जमीन तेजी से हिलने लगी सभी लोग घबरा कर इधर उधर भागने लगे किसी को भी पता नहीं था कि क्या करना चाहिए प्रिष्ट 132 कुछ ही पल में हमारा पूरा गाउं मलबे का धेर बन गया हमारा सारा सामान, कपड़े, बर्तन, खाना, सब कुछ मलबे में दब गया उस समय सभी लोगों का ध्यान दो ही कामों पर था मलबे की नीचे दबे लोगों को निकालना और घायलों की मरम पट्टी करना गाउं के अस्पताल को भी नुकसान पहुँचा था डॉक्टर बाबू ने गाउं वालों की मदद से ही घायलों का इलाज किया बहुत सारे लोगों को तो गहरी चोटे भी लगी मेरी टांग भी तूट गई गाउं की छे लोग दब कर मर गए नाना भी मलबे में दब गए मा तो दिन भर रोती रहती थी मा रोती तो मैं भी रोती पूरा गाउं ही दुखी और परेशान था हमारे गाउं के सरपंच मोटा बापू के घर को ज्यादा नुकसान नहीं पहुँचा था उन्होंने अपने गोदाम से सभी को आनाज दिया कई दिन तक गाउं की ओरतें मिलकर मोटा बापू के घर पर सभी गाउं वालों के लिए खाना पकाती रही इतनी ठंड के दिन और वहभी बिना घर के बिताना रात के समय ठंड और डर दोनों के मारे नीन ही नहीं आती थी हर समय यही डर लगा रहता था कि कहीं फिर भूकंप आ गया तो चर्चा करो और लिखो क्या तुमने या तुम्हारे किसी जानने वाले ने कभी ऐसी मुसीबत का सामना किया है ऐसे समय में किन लोगों ने मदद की उनकी सूची बनाओ प्रिष्ट 133 फिर पहुँची मदद कई दिन तक हमारा हाल देखने दूर शहर से लोग आते रहे जैसे कोई तमाशा लगा हो ये लोग हमें खाने पीने की चीजें कपड़े और दवाईयां भी देते थे हम मेंसे कुछ को यह समान मिलता तो कुछ को नहीं होब छीना जप्टी होती थी इन चीजों के लिए कपड़े मिलते पर कितने अजीब से ऐसे कपड़े हमने पहले कभी नहीं पहने थे शहर की संस्था से आए लोगों ने सभी के रहने के लिए गुजारे लाइक तंबू लगाए सोचो जिन्वरी फरवरी का महीना कड़कती ठंड और छट के नाम पर प्लास्चिक का तंबू उन लोगों में कुछ वैग्यानिक भी थे जो अपने खास तरीकों से पता करते थे कि किस इलाके में भूकंप आने का कितना खत्रा है गाउवालों की उनके साथ कई बार बातचीत हुई उन लोगों के पास घर बनाने के लिए कुछ सुझाव थे इन लोगों में कुछ इंजीनियर और कुछ आर्किटेक्ट भी थे जिन्होंने हमें घरों के खास डिजाइन दिखाए उन्होंने बताया कि खास तरह के डिजाइन से भूकंप आने पर कम से कम नुक्सान होगा पर गाउं वालों को डर था कि कहीं ऐसा करने से गाउं अपने गाउं जैसा ही न लगे आखिर में यही फैसला हुआ कि हम अपना घर अपने आप मिलकर बनाएंगे संस्था के सुझाय डिजाइन के अनुसार यह भी निश्चित हुआ कि गाउं का स्कूल वे लोग बनाएंगे सबने मिलकर पूरा गाउं फिट से खड़ा किया गाउं की कुछ लोग सुखे ताला को खोद कर चिकनी मिट्टी लाए मिट्टी में फिर गोबर मिला कर बड़े बड़े उपले बनाएं और उन्हें एक दूसरे पर रख कर दिवारें खड़े की चूने से दिवारों की पुताई की घास पूस की छते बनाएं प्रिष्ट 134 फिर आइने के टुकडों से घर को सजाया हमारे घर की दिवारों पर मा और मैंने चित्रकारे की अब रात में हमारा घर हीरे सा चमकता है चर्चा करो जस्मा के गाउं में बाहर के बहुत सारे लोग आए ये कौन लोग होंगे इन लोगों ने किस प्रकार की मदद की होगी जस्मा के गाउं के लोगों ने अपना गाउं संस्था के बताय तरीके के अनुसार फिर से खड़ा किया घरों को अब कैसे मजबूत बनाया? सोचो अगर तुम्हारे यहां भूकम्ब आ जाए तो क्या तुम्हारे घर को भी खत्रा होगा? तुम कहां रहोगे? ऐसे समय में तुम अपने पालतू जानवरों की सुरक्षा तथा देख भाल के लिए क्या करोगे? लिखो अपने घर की तुलना जस्मा के घर से करो दोनों घरों को बनाने के लिए इस्तेमाल की गई चीजों की सूची कौपी में बनाओ जैसे जस्मा का घर कहां है? आपका घर कहां है? आदे क्या क्या करें? संस्था के लोगों ने जस्मा के स्कूल में अभ्यास कराया कि भूकंप आने पर क्या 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 करना चाहिए? प्रिष्ट 135 अगर हो सके तो घर से बाहर खुले में निकल आओ अगर घर से बाहर निकल ना पाओ तो फर्श पर लेट कर किसी मजबूत चीज जैसे मेज के नीचे छिप जाओ उसे पकड़े रखो ताकि वह फिसल कर तुमसे दूर ना जाए कमपन रुक जाने तक इंतिजार करो चित्र में देखो भूकम्प आने पर क्या करोगी? चित्र में एक लड़का है जो एक मेज के नीचे बैठा है और उसने दोनों हाथों से मेज के पैर पकड़ रखे हैं आओ इसी तरह तुम भी करो अभ्यास करना है क्या जब हो भूकम्प का आभास क्या तुम्हें कभी स्कूल में या कहीं और इस बारे में बताया गया है कि भूकम्प जैसी मुसीबत के समय क्या करना चाहिए? भुकंप के समय किसी मजबूत चीज़ के नीचे छिप जाने को क्यों कहा गया है? किसने की मदद? भुज में आये भुकंप की टीवी पर आई इस रिपोर्ट को पढ़ते हैं एहमदाबाद 26 जनवरी 2001 आज सुबह गुजरात में आये भुकंप में कम से कम हजार लोगों के मरने की आशंका है कई हजार लोग घायल हो गए बच्चाव एवं राहत कारियों में लोगों की मदद के लिए सेना के जवानों को बुलाया गया है एहमदाबाद शहर में कम से कम डेड़ सौ इमारतें ढह गई इनमें लगभग एक दरजन बहु मंजिले इमारत थी आज शाम तक इनके नीचे से कम से कम ढ़ाई सौ शव निकाले जा चुके हैं कहा जा रहा है कि अभी भी कई हजार लोग ढह गई इमारतों के मलबे के नीचे दबे हुए हैं बचावकारे तेजी से चल रहा है शहर की शायद ही कोई इमारत होगी जिसमें दरारे ना पड़ी हूँ भुज की हालत इससे भी ज्यादा खराब है चारों और डरे हुए लोग भगदर मचाय हुए हैं जवानों ने स्थाने लोगों के सहयोग से काम किया है रहतकारे के लिए देश और विदेश से हर तरह की सहायता के आश्वासन मिल रहे हैं प्रिष्ट 136 लिखो टीवी की रिपोर्ट के अनुसार गुजरात में हजारों लोग घायल हुए और मरे भी अगर यहां बनी इमारतें भुकंप से सुरक्षित होती तो क्या नुकसान में कुछ अंतर होता क्या अंतर होता ऐसे समय पर जब लोगों के घर ही नहीं रहे तब लोगों को किस किस तरह की रहत की जरूरत पड़ी होगी ऐसे में किन किन की मदद की जरूरत पड़ती होगी और किस काम के लिए कौपी में तालिका बना कर लिखो किन किन की मदद की जरूरत पड़ी जैसे कुत्ता काम में मदद उसने क्या काम में मदद की? सूंग कर जानना कि लोग कहां दबे हैं इसी तरह आप भी तालिका बनाएं चर्चा करो क्या तुमने कभी अपने इलागे में देखा है कि आस पडोज के लोगों ने मिलकर एक दूसरे की मदद की हो ऐसा कब-कब देखा है? लोग अकसर एक जगह पर पास-पास क्यों बसते हैं? अगर तुम्हारा घर अपने इलागे में अकेला घर होता यानि तुम्हारे आस-पास कोई न रहता तो कैसा होता? जैसे तुम किस के साथ खेलते? क्या अकेले डर लगता? सभी त्योहार और खास मौके किस की साथ मिलकर मनाते? इत्यादे लोगों को कई बार ऐसी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है जिन में जान और माल का भारी नुकसान होता है कई लोग बेघर हो जाते हैं पिछले कुछ एक महीनों के अखबारों से दुनिया में आए भूकंप, बाढ, आग, तूफान आदी के बारे में समाचार इकठे करो उन्हें कौपी में चिपकाओ प्रिष्ट 137 तुम्हारी समाचार रिपोर्ट तुम अपनी समाचार रिपोर्ट तयार करो जिसमें इन बातों का जिक्र हो संकट का कारण, तारीख और समय, किस-किस तरहे के नुकसान हुए जान, माल, रोजगार का नुकसान कौन-कौन लोग मदद के लिए आए और जिम्मेदारी ले कौन-कौन से सरकारी दफ्तर तथा अन्यसंस थाएं क्या तुम्हारे इलाके में सभी लोगों ने भुखमरी, सूखा जैसी मुसीबतों का सामना किया है? ऐसे समय में खाने-पीने की बारी कमी हो जाती है अखवार से देश-विदेश की ऐसी खबरें ढूंडो और उन पर रिपोर्ट तयार करो किसी मुसीबत के समय तुम्हें अपने इलाके में इनकी जरूरत पढ़ सकती है इनसे संपर्क करने के लिए तुम इनके फोन नंबर तथा पूरा पता कौपी में लिखो इस सूची में कुछ और नाम भी जोडो सूची इस प्रकार हो पता और फोन नंबर जैसे दमकलकेंद्र पता फोन नंबर नस्दी की अस्पताल पता फोन नंबर एंबुलेंस पता फोन नंबर पुलिस्थाना पता फोन नंबर प्रिष्ट 138 पहचानों संकट के समय को इन शब्दों की मदद से रिपोर्ट तैयार करो बाढ, नदी का पानी, घाय लोग, खाने के पैकेट, राहत कार्य, कैम्पों में रहना, लोगों के शव, जानवरों के बहते शरीर, डूबे घर, आकाश से निरीक्षन, दुखी लोग, गंदे पानी से बीमारियां, बेघर लोग, सामुहिक भोजन, फंसे लोग, हम क्या समझे, बाढ की समय किस-किस तरह की परिशानियां आती होंगी, चित्र देखो, यहां एक चित्र दिया गया है, जिसमें एक महिला बाहर बच्चों को पढ़ा रही है, बाढ के बाढ बच्चे किस तरह के स्कूल में पढ़ने के लिए आए हैं, बताओ, और लिखो, बाढ के बाढ भी जिन्दगी को दोबारा पटरी पर लाने में, और क्या-क्या करना पड़ा होगा, जब धर्ती कापी, अभी आप सुन रहे थे, कक्षा पांच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का चौदवा पाठ, प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नईदिल्ली भारत